शाजबुर में साइबर सेल टीम के द्वारा लगतार जीले के लगलग शेत्रों एवमा संस्थानों में जाकर साइबर क्राइम के बारे में आम लोगों को जागू किया जा रहा है हम लोग अपने साथ होने वाली धोकादड़ी से बस सके साइबर सेल प्रभारी अंकित मुकादी ते बताय के बर्थवान योग मोबाईल का यूँ है जिसमें अनेक प्रकार की साइट के माधियम से लोगों को ही प्रकार की प्रलोबन दिये जाते हैं कई बार लोग फ्लोबन में आकर ठागी का शिकार हो जाते हैं एवं कई बार गलत एवं आपत्ती जुनर के पोस्ट करने के कारण कई लोगों को परिशानों का सामना करना पड़ता है जिसको लेकर साइबर सेल की टीम लगातार अलग-अलग स्कूलों संस्थाम में जाकर लोगों को साइबर की बारे में जानकर इवदान कर रही है वहीं साइबर सेल प्रभारी ने बताए कि वर्तमान यूग में कई प्रकार की साइटों के माध्यम से धोकाधड़ी की जाती है जिन से बचना नितान तावशक है वहीं उन्होंने बताए कि धोकाधड़ी होगे पर इसके शिकायत कहा कहा की जाती है जैसे साइबर अपराद दिन लगातार बढ़ते जा रहे हैं तो उसी तार पर हम लोग भी पुलिस मुख्याले त्वारा समय समय पर निर्देश जारी किये जाते हैं और उसी में हम लोग साइबर जागरुपता कारी क्राम भी जगे-जगे जाके कर रहे हैं जिससे लोगों के प्रोग्राम भी कर रहे हैं जिससे हमके खाते के जो पैसे हैं या फिर उनके साथ में कोई भी साइबर क्राइम गटित ना हो आने वाले त्यवारों को देखते हुए तो आप जैनुवन जो वेबसाइट से या एप से उनसे शोपिंग करें क्योंकि अगर आप फरजी वेब आउनलाइन वेबसाइट है www.cybercrime.gov.in इस पर आप उनलाइन कंप्रेंट कर सकते हैं एक टोल फ्री नंबर है 1930 इस पर भी फोन लगा के अपनी कंप्रेंट को दज करा जा सकता है फिर नजदीगी थाने पर आप सीथ साइबर सेल में आकर अपनी कंप्रेंट को दज करा सकत करते हैं महिला और लड़कियों के साथ चेरचार करके उसे फोटो वीडियो वगरा से चेरचार के नाम दोगी सामने आ रहे हैं सोशल मीडिया अकाउंट को सुरक्षित रखने के लिए इसे फेस्बूक इंस्टाग्राम वाटसब ट्विटर इन में सभी में सेटिंस में जो करके रखिए जिसे इजीली हैक नहीं हो पाएगा और आपका वाटसब भी सुरक्षित रहेगा कि शाद्यबूर से दिलिट सुराष्ट के रिपोर्ट